Hello friends, welcome to my channel. अचार खाना हम सभी को बहुत पसंद होता है क्योंकि इससे हमारे खाने का स्वाद एकदम डबल हो जाता है। इसलिए आज मैं आपके साथ बहुत ही टेस्टी और चटपटा हरी मिर्च का अचार लेके आई हूँ। तो चलिए इसे बनाना शुरू करते हैं। हरी मिर्च का अचार बनाने के लिए यहाँ पर मैंने 250 ग्राम मिर्च ली है, जिन्हें मैंने अच्छे से धो के साफ़ कपड़े से पोंछ लिया है। अभी मिर्च को हमें काटना है तो यहाँ मैं इसे इस तरह छोटा छोटा काट रही हूँ। आप चाहे तो लंबाई में भी इसे काट सकते हैं या आप चाहे तो पूरी साबुत भरवा मिर्च भी बना सकते हैं। मिर्च तो आप कैंची से काट लीजिए या अगर नाइफ से काट रहे हैं तो हाथों पे थोड़ा सा ऑयल लगा लीजिए। मिर्चें हमारी कट चुकी हैं। अब यहाँ पर हम पैन में डालेंगे राई, जीरा, पीली वाली सरसों, सौंफ, साबुत धनिया। इन सब की क्वांटिटी मैंने समान ली है, आधा बड़ा चम्मच जितना। एक छोटा चम्मच हम यहाँ पर डालेंगे मेथी दाना और 10 से 15 हम यहाँ पर डाल देंगे साबुत काली मिर्चें। अब हम गैस का फ्लेम ऑन कर देंगे। फ्लेम को एकदम लो रखेंगे और लो फ्लेम पर हम इसे दो से तीन मिनट के लिए ड्राई रोस्ट कर लेंगे। इस तरह मसालों को ड्राई रोस्ट करने से इनमें जो थोड़ा सा भी मॉइस्चर होता है वो ख़त्म हो जाता है और हमारे अचार की शेल्फ़ लाइफ बढ़ जाती है। दो मिनट बाद अभी आप देख सकते हैं कि इनका कलर चेंज हो गया है। गैस का फ्लेम हम बंद कर देंगे, इसे ठंडा होने देंगे, फिर हम इसे दरदरा पीस लेंगे। सेम इसी पैन में मैंने एक तिहाई कप सरसों का तेल डाला है, जिसे हम एकदम तेज धुआँ आने तक गर्म कर लेंगे। आप सरसों के तेल की जगह यह अचार रिफाइंड ऑयल में भी बना सकते हैं। ऑयल में से धुआँ उठना स्टार्ट हो गया है। गैस का फ्लेम हम बंद कर देंगे, इसे थोड़ा सा ठंडा कर लेंगे। सेम मसालों को भी मैंने दरदरा पीस लिया है। तो अभी यहाँ पर हम एक बड़ा बाउल लेंगे और जो हमने मसाला पीसा था वो हम पूरा यहाँ पर डाल देंगे। इसके साथ ही हम यहाँ बाकी के मसाले डालेंगे। तो आधा छोटा चम्मच हम इसमें डाल देंगे अजवाइन, एक चम्मच हम यहाँ पर डाल देंगे कलौंजी, एक चौथाई चम्मच हम यहाँ पर हींग ऐड कर देंगे, एक चम्मच से थोड़ा कम हम यहाँ पर डालेंगे हल्दी पाउडर, लाल मिर्च पाउडर डालेंगे। ये मैंने लाल मिर्च पाउडर यहाँ पर सवा चम्मच ली है। आप चाहे तो लाल मिर्च को पूरी तरह स्किप भी कर सकते हैं, बट यह कश्मीरी लाल मिर्च पाउडर है जो तीखी कम होती है, बट इससे अचार का कलर अच्छा आता है। दो चम्मच हमने यहाँ पर नमक डाल दिया है। सारे मसालों को हम एक बार मिक्स कर लेंगे। अगर आपकी हरी मिर्चें ज़्यादा तीखी हो तब भी आप लाल मिर्च को स्किप कर सकते हैं। ऑयल अब हमारा हल्का गर्म है तो हल्के गर्म तेल को ही हम मसालों के ऊपर डाल देंगे और इसे अच्छे से मिक्स कर लेंगे।
सेम इसी मसाले के साथ आप कैरी का अचार भी बना सकते हैं। कच्ची कैरियों को आप काट के तैयार कर लीजिए और इसे यहाँ पर इसमें मिक्स कर दीजिए। आज हम बना रहे हैं हरी मिर्च का अचार, तो जो हरी मिर्चें हमने काट के रखी थी वो हम यहाँ पर डाल देंगे। जब इस तरह हम हरी मिर्चों को काट के डालते हैं तो ये मसाले में अच्छे से लिपट जाती है, साथ ही इसे कंज्यूम करना भी इजी हो जाता है, वेस्टेज कुछ भी नहीं होती है। तो हरी मिर्चों को हम सारे मसालों के साथ अच्छे से मिला लेंगे। मिलाने के बाद अभी लास्ट में हम यहाँ पर सवा छोटा चम्मच अमचूर पाउडर डाल देंगे और इसे अच्छे से मिक्स कर लेंगे। अमचूर पाउडर की खटाई की वजह से अचार हमारा एकदम चटपटा बनेगा। मिक्स कर लेंगे इसे भी यहाँ पर। तो ये हमारा बहुत ही टेस्टी तीखा चटपटा हरी मिर्च का अचार बनके तैयार है। आप इसे किसी भी साफ कंटेनर में भर के रख दीजिए। एक महीने तक ये अचार बिल्कुल भी ख़राब नहीं होगा। आप इसे फ्रिज के अंदर रखिए, जब भी आपको खाना हो थोड़ी देर पहले इसे बाहर निकाल लीजिए, फिर आप इसे खा सकते हैं। बट अगर आप इसे लंबे टाइम तक स्टोर करना चाहते हैं तो आप इसमें आधा कप सरसों के तेल को और अच्छे से गर्म करके ठंडा करके फिर यहाँ पर इसमें डाल दीजिए, क्योंकि जब तेल में अचार अच्छे से रहेगा तो ये अचार महीनों तक बिल्कुल भी ख़राब नहीं होगा। या अगर आप ऑयल डालना नहीं चाहते हैं तो आप इसमें एक बड़ा चम्मच यहाँ पर विनेगर डाल दीजिए। विनेगर भी प्रिजर्वेटिव का काम करेगा, अचार बिल्कुल भी ख़राब नहीं होगा। तो इस तरह आप भी इस चटपटे हरी मिर्च के अचार को ज़रूर बनाइए, सबको ये बहुत पसंद आने वाला है। खाने का स्वाद एकदम डबल हो जाएगा। इसे अपने फ्रेंड्स और फैमिली के साथ शेयर कीजिए। वीडियो पसंद आए तो इसे लाइक कीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। मिलते हैं एक नए वीडियो में एक नई और आसान सी रेसिपी के साथ। तब तक के लिए बाय।